अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
नमस्कार, आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं Haryana के जिले यमुनानगर से। आज जहां पर आप सभी को बता रहे हैं कि शांति फाउंडेशन की पहल से एक यूनिक बर्थडे सेलिब्रेशन शुरू किया गया है, जिसमें बच्चों के साथ जन्मदिन मनाया जा रहा है। आप सभी को बता रहे हैं कि कुछ लोग जो फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं, संस्था से जुड़े हुए हैं, वो लोग महाराष्ट्र से आए हुए थे, किसी कारणवश लॉकडाउन में यमुनानगर में ही रह गए हैं और जिस तरह से उनका जन्मदिन मनाया जा रहा है, आप सभी से अनुरोध वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। इस समय मौजूद है हम लोग Haryana के जिले यमुनानगर, जहां पर कि आप सभी को बता दें कि बर्थडे सेलिब्रेशन एक यूनिक वे में बनाया जा रहा है। जिस तरह से छोटे-छोटे बच्चे, आप सभी को बताना चाहेंगे कि झुग्गी झोपड़ी में रहने को मजबूर हो जाते हैं, रिसोर्सेज कम होते हैं इन लोगों के पास, जिस तरह से गुजारा करना बहुत मुश्किल होता है। आप ये स्थितियां देख रहे हैं, स्थितियों से अवगत करा रहे हैं उसी स्थिति की श्रृंखला में। जी हाँ, जन्मदिन एक ऐसा दिन होता है व्यक्ति का जिसमें वो बहुत खुश होता है, वो बहुत अच्छा फील करता है, लेकिन अपने साथ-साथ दूसरों को अच्छा फील कराना भी उसका कर्तव्य बनता है। और इसी श्रृंखला में जी हाँ, आप सभी को बता दें कि जन्म दिवस मनाया जा रहा है, जहां पर बच्चों के लिए केक लाया गया है। केक आप सभी को दिखा रहे हैं कि केक, साथ ही साथ समोसे एंड ईटेबल आइटम्स लाई गई हैं, जिनके लिए आप सभी से अनुरोध वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। इस समय मौजूद है Haryana के जिले यमुनानगर पर, जहां पर कि बच्चों के हेल्दी के लिए, बच्चों की हेल्थ को देखते हुए केले भी उनको बांटे जा रहे हैं, इम्यूनिटी बूस्टिंग का काम करते हैं। जिस तरह से छोटे-छोटे बच्चे हैं, छोटे-छोटे बच्चे हैं, जिस तरह से बच्चों के चेहरों पर खुशी लाने के लिए इस तरह के काम किए जाते हैं, बच्चों के चेहरे पर खुशी भी आनी चाहिए, क्योंकि जन्म दिवस एक पर्व होता है, एक पर्व के साथ साथ एक ऐसा दिन होता है जहां पर हम तो खुश होते ही हैं, लेकिन अगर हम खुश होने के साथ साथ अगर दूसरों के चेहरों पर खुशी लेकर आएंगे तो इससे बड़ी बात नहीं है। इस तरह की पहल फाउंडेशन के द्वारा यमुनानगर में चलाई गई है। अमूमन तौर पर यह पहल आज से नहीं बल्कि पिछले कुछ वर्षों से चलाई गई है, जिसको देखते हुए जन्मदिन छोटे-छोटे बच्चों का, बड़े-बड़े लोगों का बनाया जाता है। आप सभी से अनुरोध वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। जिस तरह से छोटे बच्चे हैं, मन इनका भी करता है, लेकिन जो है इनके पास संसाधन कम होते हैं, संसाधन बहुत कम होते हैं। आप सभी को दिखाना लाइव तस्वीरें Haryana के जिले यमुनानगर से, जहां पर पॉजिटिविटी की पहल की गई है। और जिस तरह से आप सभी देख सकते हैं कि छोटे-छोटे बच्चे हैं यहाँ पर, छोटे-छोटे बच्चों के साथ सेलिब्रेशन किया जा रहा है, क्योंकि बता दें कि खुशियां बांटने से बढ़ती हैं और अगर आप भी इनके साथ ऐसे बर्थडे सेलिब्रेशन करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। आप सभी से अनुरोध वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। बच्चों से बातचीत करेंगे, जन्म दिवस है जिनका, उनसे भी बातचीत करेंगे और संस्था के लोगों से भी पूछेंगे किस तरह की पहल, उनको आइडिया कहां से आया और बच्चों के जो चेहरों पर खुशी है, जो उनके चेहरे पर इतनी प्यारी खुशी आ जाती है इन चीजों को देखकर, क्योंकि आमूमन किसी के लिए ये एक आमूमन केक हो सकता है, लेकिन किसी के लिए ये कभी ना कभी खाए जाने वाला एक ईटेबल हो सकता है, जो कि कई लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। तो जिस तरह से संस्था के द्वारा बच्चों को केक कटिंग सेरेमनी की गई है, बच्चों को केक जो है वितरित किया जा रहा है। आप सभी को बता दें किस समय मौजूद है Haryana के जिले यमुनानगर पर, जहां पर ये लबों पर मुस्कान देख सकते हैं आप छोटे छोटे बच्चों के। जी हाँ, ये खुशी है इनके लबों पर। बताना चाहेंगे कि जो खाने का सामान होता है कई बार बच्चों का सबका मन करता है, लेकिन संसाधन कम होने की वजह से हम लोग रह जाते हैं। लेकिन समाज के एक पक्ष ऐसा भी होना चाहिए जो इन बच्चों का ध्यान रखे, और सामाजिक संस्थाओं का ये कर्तव्य बनता है, मैं कहना चाहूंगा कि इन बच्चों का ध्यान रखे और संस्था के द्वारा जो है ये सामग्रियों का उत्पाद जो बांटा जा रहा है, जो दिए जा रहे हैं, ताकि ये जो जन्म दिवस है ये इनका प्यार के साथ बन सके, खुशियों के साथ बन सके। यहाँ पर मौजूद हैं छोटे छोटे बच्चे, उनसे भी पूछने का प्रयास करेंगे, उनसे भी जानने का प्रयास करेंगे कि जो पहल की गई है संस्था के द्वारा, जिनका जन्म दिवस है, उनसे भी शुरुआत करेंगे। अगर आप भी इस तरह का कोई भी आयोजन फाउंडेशन के द्वारा करना चाहते हैं, फाउंडेशन के द्वारा मिलकर करना चाहते हैं, तो आप नंबरों पर भी संपर्क कर सकते हैं। कहीं ना कहीं लोगों के चेहरों पर, लबों पर, जी हाँ, खुशियां देनी एक कर्तव्य होना चाहिए। और जिस तरह से कोरोना ने सबको सिखाया है कि जीवन पता नहीं कब खत्म हो जाए, जाते जाते लबों पर मुस्कुराहट देना बहुत जरूरी है। आप देख रहे हैं IBN24 लाइव तस्वीरें Haryana के जिले यमुनानगर से। हमारे साथ मौजूद है एक बच्चे, उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि उनका क्या कहना है। हेलो, आपका नाम क्या है बच्चे? आपका नाम क्या है?
मेरा नाम प्रतिज्ञा है।
प्रतिज्ञा। प्रतिज्ञा, जिस तरह से ये लोग आते हैं आपके साथ एंजॉय करते हैं, आपको सामान देते हैं और आपका ख्याल रखते हैं, कैसा अच्छा लगता है, कितना अच्छा लगता है? देख इस तरह से बच्चे एंजॉय कर रहे हैं और अपना जो है बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। इतनी खुशी मिलती है इन बच्चों को देखकर कि बहुत ही प्यारा सा लगता है। देखिए किस तरह से बहुत ही हुनर भरा हुआ है इन बच्चों के अंदर, बहुत ही अच्छा टैलेंट भरा हुआ। आप देख सकते हैं कि खुशी के लिए पैसों की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि खुशी के लिए, खुशी के लिए जरूरत होती है जज्बे की, खुशी के लिए जरूरत होती है, क्योंकि खुशियां छोटी चीज से भी संजोई जा सकती है। आप सभी से अनुरोध, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे पल बहुत कम देखने को मिलते हैं, सकारात्मक खबरें बहुत कम देखने को मिलती है और बहुत कम लोग होते हैं जो अपने लोगों के साथ मिलकर इस तरह का कार्यक्रम करते हैं। आप देख रहे हैं छोटी छोटी नन्ही नन्ही बच्चियां नाच रही हैं, डांस कर रही हैं और इंजॉय कर रही हैं। यहाँ पर बच्ची से और जानते हैं, आपका नाम क्या है?
प्रीति है मेरा।
प्रीति, आप उनको हैप्पी बर्थडे कैसे विश करना चाहेंगी Preeti?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. ठीक, और आपको कैसा लगता है जब ये यहाँ पर आते हैं और आपके साथ ऐसे ही जन्मदिन सेलिब्रेट करते हैं?
बहुत अच्छा लगता है।
क्या कहना चाहेंगी उनको, अंकल को जिनका हैप्पी बर्थडे टू यू है?
धन्यवाद।
धन्यवाद करना चाहेंगी। प्रीति, कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप?
थर्ड में।
थर्ड क्लास में पढ़ती हैं। आपको क्या करना अच्छा लगता है प्रीति?
क्या करती हैं अच्छा डांस करना अच्छा लगता है? गाना गाना अच्छा लगता है? लगता है? जिस तरह से बच्चा बहुत छोटा है तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं और जिस तरह से बच्चे के लिए क्लैपिंग ज़रूर बनती है क्योंकि ऐसे बच्चों का मनोबल बढ़ाया जाता है। धन्यवाद प्रीति। और आप देख सकते हैं लाइव तस्वीरें Haryana के ज़िले यमुनानगर से, जहां पर जो इस तरह का कार्यक्रम है वो कार्यक्रम किया जाता है संस्था के द्वारा। और जिस तरह से पूछना भी चाहेंगे और देखना भी चाहेंगे कि जिस तरह से जो लोग हैं जिनके पास लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं, डेली का खाना डेली का कमाना, इस तरह की जो प्रणाली आज चल रही है और लॉकडाउन में चलते कहीं ना कहीं सबके जो है काम अस्त व्यस्त हो चुके हैं। उस समय में इन बच्चों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है पालन पोषण की और एक अच्छ- अच्छे नेतृत्व की। और जिस तरह से सामाजिक संगठनों का ये कार्यक्रम और सब, सब उनका एक तरह से मैं बताना चाहूँगा कि ये संकल्प बनता है कि वो इस तरह का कार्यक्रम ज़रूर करें। प्रिया, क्या कहना चाहेंगी जिस तरह से संस्था इस समय बर्थडे बनाती है और काफ़ी समय से बर्थडे बना रही है, उनकी खुशियां देखने से ही मिल रही है, तो आपके साथ कैसे जुड़ा जा सकता है अगर किसी ने अपना बर्थडे सेलिब्रेशन करना हो?
हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रिया है और हम यहाँ पर लेबर कॉलोनी में बच्चों के साथ बर्थडे मनाने आए हैं मनीष जी का।
जी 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 जी।
तो हम आप सबसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आइए और देखिए कितनी खुशी मिलती है अपन बच्चों के साथ बर्थडे मना के। और अगर कोई भी मेंबर या कोई भी वॉलंटियर अपना बर्थडे सेलिब्रेट करना चाहता है हमारे साथ, तो हमारे दिए हुए नंबर पर आप हेल्पलाइन नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं।
जी। अ, तो जिस तरह से प्रिया सबसे ज़्यादा प्रभावित ये लोग हो जाते हैं क्योंकि रिक्शा वाले हैं, दिहाड़ी वाले हैं, आजकल समय नहीं मिल रहा, लेकिन बच्चे हैं, मन तो सबका करता है, तो कितनी खुशी महसूस होती है जब आप लोग इन्हें देखते हैं और इनके लबों पर ये खुशी के जो पल हैं वो देखते हैं?
बहुत खुशी महसूस होती है।
जी।
हम लोगों के लिए केक बहुत छोटी सी बात है, बट इनके लिए वो बहुत बड़ी बात है। केक और समोसा, इनके लिए सिर्फ केक और समोसा भी लाते हैं तो ऐसे महसूस करते हैं कि आज हमारे लिए बहुत कुछ आया है।
बड़ी बात है जी जी। बहुत बड़ी पार्टी आ गई है जिस तरह से।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो बहुत बहुत धन्यवाद प्रिया जी आपका। तो जिस तरह से आप सभी को दिखाया कि बहुत ही ज़रूरी है, आप खुश होते हैं तो आपने अपने साथ साथ औरों को भी खुश करना बहुत ज़रूरी है।
Thank you.
आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं Haryana के जिले यमुनानगर से। मुझसे हमको दे दीजिए इजाजत, बने रहिए IBN24 परिवार के साथ। आप देख रहे हैं IBN24, सच खबर आप सभी तक। नमस्कार।